नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel examanubhav पर। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे अभी ये जो फॉर्म ऑनलाइन चल रहा है प्रवर्तन कांस्टेबल का, और उसका नोटिफिकेशन है, ये लास्ट डेट है इस फॉर्म की भरने की तिथि जो है 28 जुलाई है और 4 अगस्त तक इसमें जो संशोधन करना चाहते हैं उसकी तिथि दी गई है। इस फॉर्म को आप ऑफिशियल वेबसाइट पे जाकर भर सकते हैं। मगर कौन भर सकता है इस ये भी पता होना चाहिए, क्योंकि ये यहाँ पे आपसे पच्चीस रुपये तो लेंगे ही लेंगे। उसके बाद जब मुख्य परीक्षा के लिए आप एडमिट डाउनलोड करेंगे वहाँ पे एक सौ पचासी रुपये और लेंगे। तो यहाँ पे कट ऑफ क्या जा सकती है, क्योंकि पद बहुत ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ पे इन्फोर्समेंट कांस्टेबल कह सकते हैं या प्रवर्तन कांस्टेबल कह सकते हैं, जो आपकी इच्छा करे उसे आप कह सकते हैं। क्योंकि बेसिकली जो विभाग है इसका वो परिवहन आयुक्त के अंडर ये कांस्टेबल कार्य करते हैं और चार सौ सतहत्तर पद होंगे और यहाँ पे ऑनलाइन जारी है, आप इसको फॉर्म फिल कर सकते हैं। उसके लिए आपको बेसिक जो पीटी है 2022 के लिए एलिजिबल होना चाहिए, आपने उसमें फॉर्म डाला हो और जो कट ऑफ मार्क्स आएगी उसी के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, कितनी क्या जा सकती है कट ऑफ। क्योंकि फ्रेंड्स अभी तक पीटी जो है पीटी जो है एक स्कैम है। क्यों? क्योंकि फ्रेंड्स हर वर्ष पीटी के 30 से 35 लाख फॉर्म भरे जाते हैं, जिसमें एक सौ पचासी रुपये लिया जाता है। उसके बाद एक सौ पचासी रुपये ये ले लिए जाते हैं। उसके बाद यही अभ्यर्थी हर परीक्षाओं में बैठते हैं। कौन? यही तीस लाख नहीं बैठते हैं, पैंतीस लाख नहीं बैठते हैं। यहाँ पे कोई बेस कट ऑफ नहीं है। बेस कट ऑफ क्या होती है? जैसे यहाँ पे एक मार्क्स से लेके सौ मार्क्स तक का है, परसेंटाइल है। जैसे यूपी टीटी में क्या है आपको पता होगा कि पचासी नंबर और सत्तानवे नंबर से जिसके ऊपर ज़्यादा बेसिकली जो अनरिजर्व कैटेगरी के नंबर होते हैं, सत्तानवे क्वेश्चन होते हैं, इससे ऊपर जो भी आएंगे वो सभी क्वालिफाई। तो यहाँ पर भी एक बेस कट ऑफ होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? आप सभी अभ्यर्थियों से मैं पूछना चाहता हूँ कि यहाँ बेस कट ऑफ होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। ठीक है, आप आयोग के द्वारा जो बेस कट ऑफ नहीं रखी गई, कम से कम इसकी वैधता तो पाँच वर्ष होनी चाहिए या तीन वर्ष होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? क्योंकि एक लड़का मेहनत करके क्या आप दूसरी परीक्षा की तैयारी में जाना चाहते हैं या केवल पीटी की तैयारी करना चाहते हैं? ये इस, इस विषय पे मैं बात कर रहा हूँ। मैं बात अब मुद्दे पे आ रहा हूँ धीरे धीरे। मेरा कहने का मतलब ये है कि भाई पहली चीज़ तो आप बेस कट ऑफ नहीं रखते हो, बेस कट ऑफ नहीं है, ठीक है, कट ऑफ नहीं है। उसके बाद यहाँ इसका कोई मतलब ही नहीं। उसके बाद जब आप रख रहे हैं तो वैलिडिटी यानी जो ईयर है इसकी वैलिडिटी कम से कम तीन वर्ष तो होना चाहिए। हमने मेहनत करके बहुत ही पढ़ा तो मैं ले आया एक बार 85 नंबर, और तब भी श्योर नहीं है, क्योंकि यहाँ पे आठ हज़ार दस हज़ार बहुत कम ही विभागों में इतनी भर्ती देखने को मिलती हैं, नहीं तो कहीं पे पाँच सौ, कहीं पे सात सौ, कहीं पे एक हज़ार, कहीं पे डेढ़ हज़ार। कुछ चुनिंदा विभाग है वहाँ पे आठ आठ दस दस हज़ार, जैसे अभी एन एम की आठ हज़ार आई थी, लेख आठ हज़ार आई थी, तो एक ही दो भी विभाग हैं जहाँ पे इतनी भर्तियाँ आती हैं। जो भी ये भी बता दूँ कि वहाँ पे क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ होता है, और जो भी ग्रेजुएशन से यहाँ पे भर्ती आती है और जिसके लिए स्पेशल क्वालिफिकेशन मांगा जाता है, वहाँ पर पाँच सौ हज़ार भर्तियाँ ही आती हैं। तो उसके लिए पंद्रह गुना आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब मैं हर चीज़ से आपको अवगत कराता हूँ। एक चीज़ और देख लेते हैं, यहाँ पे हम आपको ये चीज़ दिखाना चाह रहे थे, देख सकते हैं यहाँ पे लिखित परीक्षा के संबंध में। अब सोच सकते हैं कि साफ साफ इन्होंने लिख रखा है कि लिखित परीक्षा के संबंध में जो विशेष नोट है इन्होंने दिया है कि जो इन्फोर्समेंट कांस्टेबल यानी प्रवर्तन कांस्टेबल के लिए लिखित परीक्षा हेतु विज्ञापित पदों के सापेक्ष पंद्रह गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा। अब सोच सकते हैं मोटी मोटा यहाँ पे, और हाँ पंद्रह गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा और जो शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे वो नॉर्मलाइज्ड जो प्रक्रिया है पीटी की, उसी के आधार पे आप बुलाए जाएंगे। ठीक है, अब मैं एक चीज़ आपको और दिखा देता हूँ। यहाँ पे पद कितने हैं, ये तो मैं आप सभी को पता ही चल गया होगा, उन्नीस सौ ग्रेड पे की जॉब है, चार सौ सतहत्तर पद हैं। ठीक है, चार सौ सतहत्तर पद हैं। ठीक है, अब इसका आप पंद्रह गुना कर लीजिए, मोटी मोटा मैं कहूँ बहुत ज़्यादा मान लेता हूँ मैं, चार सौ सतहत्तर का मैं और भी ले लेता हूँ बीस गुना, पंद्रह नहीं मैं बीस गुना ले लेता हूँ। अब यहाँ पे दो जोड़ सकते हैं, यानी कि सात दूनी चौदह, सात दूनी चौदह एक पंद्रह, चार दूनी आठ और एक नौ, तो कितने हो जाते हैं नौ हज़ार पाँच सौ चालीस अभ्यर्थी। जब कहेंगे बीस गुना अभ्यर्थी बुलाएंगे तब। मैं और भी ज़्यादा कह लेता हूँ कि मोटी मोटा दस हज़ार अभ्यर्थी को बुलाएंगे, बहुत खींच के कह रहा हूँ, दस हज़ार अभ्यर्थी को बुलाएंगे, इससे ज़्यादा तो बुलाएंगे ही नहीं बुलाएंगे। क्लियर? अब सोच सकते हैं दस हज़ार अभ्यर्थी कौन होंगे भाई। जब पैंतीस लाख अभ्यर्थी फॉर्म भर रहा है तो दस लाख अभ्यर्थी वही होगा जिसके नाइन्टी मार्क्स प्लस होंगे। नाइन्टी मार्क्स की बात करें, रॉ मार्क्स की, ये परसेंटाइल नहीं बोल रहा हूँ, मार्क्स की बात कर रहा हूँ। अब सोच सकते हैं उन्नीस सौ ग्रेड पे के लिए वो लड़का जिसके नंबर नब्बे से ज़्यादा होंगे वो अप्लाई करेगा, और यही बच्चा हर भर्ती में बैठ रहा है, यही बच्चा वीडियो की भर्ती में बैठ रहा है जो आएगी, यही जो लेटेस्ट जूनियर असिस्टेंट आएंगी जो दो हज़ार बाईस के आधार पे हो रही है, पीटी के आधार पे, यही बच्चा दस हज़ार, यही दस हज़ार अभ्यर्थियों का कंपटीशन होगा। क्यों? क्योंकि यही बच्चा जूनियर असिस्टेंट में बैठेगा, यही कांस्टेबल में बैठेगा, यही वीडियो में बैठेगा, यही बच्चा अभ्यर्थी जो अभी लेखपाल की भर्ती उसमें बैठा, पंद्रह, जिसमें पंद्रह हज़ार अभ्यर्थियों को क्वालिफाई, जिसमें भ्रष्टाचार की बात चल रही थी, पंद्रह हज़ार, जिसमें एस टी एफ ने रिपोर्ट पेश की थी, आठ हज़ार भर्ती थी, आठ हज़ार पचासी लगभग। तो कहने का मतलब है एक ही बच्चा हर जगह दे रहा, कम से कम एक बेस कट ऑफ देने से हम कह रहे हैं कम से कम एक लाख लड़का बैठेगा, कुछ तो उसको करने के लिए मनोबल हर बार पीटी, हर बार पीटी, हर बार पीटी। आप तो अपना पैसा जनरेट कर रहे हो, बच्चों से कमाई का जरिया बना लिया है। लड़के कमाई का जरिया नहीं है। सरकार को इस बात को समझना चाहिए, जितने भी पॉलिसी मेकर हैं इन चीज़ों को वो गौर बागौर देखें कि क्या आप सही कर रहे हैं बच्चों के साथ। नौकरी नहीं देना मत दीजिए, मगर उनको जीने के लिए कुछ तो दीजिए। पैसे ले रहे हो पचास से साठ करोड़ पर ईयर UPSSC PT से कमाई होती है। पाँच साल में कितनी हो गई? तीन से चार सौ करोड़ की कमाई आप ऐसे ही जनरेट कर लेते हैं। तो इस विषय पे कम से कम बच्चों के लिए तो सोचिए कि एक हम, मैं ये कह रहा हूँ रॉ मार्क्स जिनके भी पचासी हों उससे ऊपर वालों को लीजिए। मैं नहीं कह रहा हूँ पैंसठ, मैं नहीं कह रहा हूँ सत्तर मार्क्स के अभ्यर्थियों को आप लें, मगर एक आधार कट ऑफ और इसकी जो वैलिडिटी है पीटी की, इसको तो एक बार गंभीरता से लेके इस पर विचार करें, एक समिति बैठाएं कि क्या ये सही कर रहे हैं बच्चों के जीवन के साथ। हर वर्ष वो पीटी की तैयारी कर रहा है, किसी से पूछो पीटी की तैयारी कर रहे हैं, और इसमें उनको फ़ायदा होता है जो कोचिंग सेंटर है उनको तो एक बढ़िया सा धड़ल्ले से उनकी व्यापार चल रहे हैं। नुकसान किसका हो रहा है? एक गरीब बच्चे का। तो इस विषय पे बात करनी चाहिए, सभी अभ्यर्थियों को जागरूक होना चाहिए। एप्लीकेशन लिखिए, धड़ धड़ल्ले से सभी जिले जिलाधिकारियों को भेजिए। आप नहीं पहुंच पाते हैं UPSSC भवन, वहां नहीं पहुंच पाते हैं या सरकार तक नहीं पहुंच पाते हैं, मुख्यमंत्री तक अपनी बात नहीं पहुंचा पाते हैं, ट्वीट करिए, सोशल मीडिया पे इस चीज़ को वायरल करिए, तब चीज़ें बेहतर हो पाएंगी। और इसकी जो कट ऑफ है मैं अभी बता देता हूँ, क्योंकि जब दस हज़ार अभ्यर्थी बुलाए जाएंगे दो हज़ार बाईस पीटी के आधार पर, तो लगभग लगभग जिसके सत्तासी रॉ मार्क्स होंगे उसके ऊपर वाले ही इस फॉर्म को भरें। ये कड़वा सच है, मगर यही सच है, आप एक्सेप्ट करें या ना करें। इससे नीचे वालों को नहीं होगा, क्योंकि पैंतीस सैंतीस लाख जब अभ्यर्थी बैठ रहे हैं तो जिनके भी पचासी प्लस मार्क्स होंगे उन्हीं का कॉल लेटर आएगा मुख्य परीक्षा हेतु। तो यही जानकारी थी जो आपको देनी थी। और भी जानकारी है मगर वीडियो लंबा चला जाता है तो वो एक वीडियो में संभव नहीं हो जा पाता है। तो बने रहें हमारे चैनल से, जुड़े रहें। इसी तरह की जानकारी आपको अवेयर करने के लिए बनाता हूँ। वीडियो को लाइक करके साझा अवश्य करें, उन अभ्यर्थियों तक पहुँचे जो पीटी के ही लिए केवल तैयारी कर रहे हैं। पीटी को तो आप छोड़ना चाहिए, किसी को भी फॉर्म ही नहीं भरना चाहिए पीटी का तो, जब तक ये इसकी वैलिडिटी क्लियर ना करें, जब तक ये आधार कट ऑफ क्लियर ना करें। Thanks for watching, जय हिंद।